Hello guys, welcome back to our YouTube channel Sparks Technology. मेरा नाम है शुभम।
और मेरा नाम है अक्षत और आज हम जा रहे हैं कुछ latest tech news discuss करने।
So please stay tuned and watch the video till the end. Please हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने तीन दोस्तों से बोलिए कि वो भी सब्सक्राइब करें और उन नाम को आप कमेंट में मेंशन करिए ताकि हम उनको शाउट आउट दे सकें। नोकिया mobile phones हम जानते हैं कि smartphones और स्मार्ट टीवीज बनाने वाली कंपनी है। अपने smartphones और स्मार्ट टीवीज के सक्सेस के बाद अब नोकिया एक नई इलेक्ट्रॉनिक सीरीज लॉन्च करने जा रहा है जो कि है कंप्यूटर वर्ल्ड में, that is laptop. Nokia ने अपने रिसेंटली ही नए लैपटॉप को टीज किया है। आइए जानते हैं क्या है इसके डिटेल फीचर्स, क्या होगा इसका प्राइस और कब ये लॉन्च होगा india में।
नोकिया के नए लैपटॉप का नाम है प्योर बुक X14। क्या है इसके फीचर्स, चलिए जानते हैं। ये लैपटॉप फीचर कर रहा है 14 इंच के एलईडी बैकलिट एलसीडी डिस्प्ले को, जो कि Support करता है डॉल्बी विजन Support को। इसके टॉप हाउसिंग में देखा जाए तो एक H D R I R webcam है जो कि इनेबल करता है Windows Hello feature for face unlocking. अगर इसके बॉडी की बात करें तो इसमें मैग्नीशियम एल्यूमिनियम एलॉय बॉडी है जो कि 1.1 किलोग्राम्स की है एंड 16.8 मिलीमीटर थिक है। ये लैपटॉप पावर्ड है इंटेल के आई फाइव टेंथ जनरेशन प्रोसेसर से जो कि 4.2 गीगाहर्ट्ज़ की टर्बो बूस्ट को Support करता है। इसमें एट जी बी रैम और five hundred twelve G B N V M E S S D होगी। रैम टाइप की बात करें तो इसमें डी डी आर फोर रैम होगी जो कि एक्सपेंडेबल होगी up to sixteen G B with the second slot. और फ्रीक्वेंसी की बात करें तो ये रैम 2666 मेगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी की है। कीबोर्ड की बात करें तो ये लैपटॉप फीचर कर रहा है एक बैकलिट कीबोर्ड विथ 1.4 mm की ट्रैवल्स के साथ। बैटरी की बात करें तो ये 8 आवर्स ऑफ बैटरी लाइफ प्रॉमिस करता है और चार्जर की बात करें तो इसमें 65 वॉट का charger in the box available होगा। प्राइस की बात करें तो ये फ्लिपकार्ट पे दिसंबर 18 से प्री ऑर्डर के लिए अवेलेबल होगा और इसका प्राइस होगा 59,990 rupees. So please go and check out the deal.
OnePlus 9 5G की लाइव इमेजेस लीक हो चुकी हैं और इसकी इमेजेस को देख के लग रहा है कि इसका डिजाइन पिछले इसके वेरिएंट से OnePlus 8 से काफी अलग है। आइए देखते हैं इसके एक्सपेक्टेड फीचर्स क्या हैं। अगर oneplus 9 5G की leaked इमेजेस देखें तो हम लोग को देखने से पता चलेगा कि इसका फ्रंट बिल्कुल OnePlus 8T की तरह है, जिसमें एक फ्लैट डिस्प्ले है और एक पंच होल कैमरा है। इसका अगर बैक पैनल देखें तो इसमें कैमरे में काफ़ी चेंजेस किए हैं और इस बार बोला जा रहा है कि OnePlus मेन कैमरे पे फोकस करेगा, जिसमें इसके बैक पैनल पे ट्रिपल कैमरा सेटअप है जो कि इस बार पॉप्ड है, जैसा OnePlus 8T में नहीं था। अगर इसके कैमरा मॉड्यूल को हम लोग ध्यान से देखें तो इसमें फ्लैश जो है वो पॉप्ड अप कैमरे के साथ ही है, जिसके नीचे अल्ट्रा शॉर्ट लिखा हुआ है। और अगर हम लोग इसके लोगो को देखें तो ये वो लोगो है जो OnePlus अपने प्रोटोटाइप मॉडल्स में डालता है।
अगर रिपोर्ट्स की माने तो इसमें 6.55 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है with 120 twenty hertz refresh rate with HDR support. इसमें बैटरी 4500 mAh की मिलेगी और Android 11 out of the box होगा। ये अर्ली नेक्स्ट ईयर लॉन्च होगा with two other models OnePlus 9 Pro and OnePlus 9e।
Foldable smartphones की टेक्नोलॉजी हमारे नॉर्मल यूज होने वाले ग्लास स्लैब वाले फ़ोन से काफ़ी आगे है और इस मार्केट में samsung और huawei जैसी कंपनियां ऑलरेडी अपने फ़ोन बना रही हैं, जहां पे samsung की फोल्ड सीरीज काफ़ी धूम मचा रही है और huawei की मेट सीरीज जो कि फोल्डेबल phones और फोल्डेबल स्क्रीन्स को मैन्युफैक्चर कर रही थी। अब इस मार्केट में हमारा oppo एक नया रेवोल्यूशन लेके आ रहा है, जहां पे वो फोल्डेबल ही नहीं एक रोल होने वाली स्क्रीन को लॉन्च करने वाला है। आइए देखते हैं इसकी leaked इमेजेस और जानते हैं कि स्क्रीन और ये पूरी न्यूज़ क्या है।
सबसे पहले oppo ने oppo X 2021 एक रोलेबल डिस्प्ले के साथ mobile लॉन्च किया था। अब oppo ने एक नया स्लाइड फ़ोन लॉन्च किया है जो कि इस टेक्नोलॉजी को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके गया है। जापानीज स्टूडियो नेंडो के साथ पार्टनरशिप करके oppo ने एक नया स्मार्टफोन टीज किया है जो कि एक कॉन्सेप्ट फोल्डेबल फ़ोन होगा विद ट्राईफोल्ड डिस्प्ले। इस फ़ोन में तीन डिस्प्लेज होंगी जो कि हिंजेस से अटैच होंगी और वो एक दूसरे के ऊपर रोल हो जाएंगी इन दी सेम डायरेक्शन। ये कॉन्सेप्ट हमारा एक प्रोटोटाइप oppo X 2021 पे ही बेस्ड है जो कि यूनिक और मेस्मराइजिंग है। चाइनीज जायंट oppo चाहता है कि अब यूजर्स जो हैं वो स्क्रीन साइज खुद से डिसाइड कर पाएँ, जिसकी वजह से उसने एक ट्रिपल स्लाइडिंग फ़ोन बनाया है। इसमें पहली बार जब इसे अनफोल्ड करेंगे तो वो 40 mm की यूजेबल स्क्रीन स्पेस होगी to view notification, check out call history and control music playback. उसके बाद सेकेंड अनफोल्डिंग में shows 80 mm of the screen and lets you carry out most smartphone functions. Oppo however believes it is the best for clicking selfies and photos. जब हम इसका लास्ट पार्ट अनफोल्ड करेंगे वहाँ पे इसकी इंटायर स्क्रीन अनफोल्ड होगी, जहाँ पे ये पार्शियली बेंट होगा सेंटर से और इसको इसके लिए हमें एक स्टाइलस मिलेगा जिससे हम इस फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं। अभी ये प्रोटोटाइप oppo ने रजिस्टर किया है एंड oppo की तरफ से ऐसा कोई कंफर्मेशन नहीं आया है कि ये डिज़ाइन को वो एक्चुअल फ़ोन में लेके आएगी।
फ्लिपकार्ट की इस साल की सबसे आखिरी सेल आने वाली है, जिसका नाम है बिग सेविंग डेज सेल। इसमें मिल रही हैं कुछ बेस्ट स्मार्टफोन डील्स। आइए जानते हैं उन डील्स के बारे में। फ्लिपकार्ट की बिग सेविंग डेज सेल शुरू होने वाली है। ये 18 दिसंबर फ्राइडे से 22 दिसंबर ट्यूसडे तक रहेगी और इसमें कई smartphones की कई अच्छी डील्स भी मिलेंगी, जैसे Apple iPhone XR, Realme 6 और Samsung Galaxy F41। और जो प्राइम मेंबर्स हैं उनको इस सेल का अर्ली एक्सेस मिलेगा। वो 17 दिसंबर 12 नून से ये सेल का आनंद उठा सकते हैं। इस सेल में Realme 6 जो कि 999 का है वो 12,999 का मिलेगा। इसमें Realme Narzo 20 Pro जो 14,999 का है वो 13,999 का मिलेगा।
और इसमें Realme 6i जो कि 13,999 का है वो केवल 11,999 में मिलेगा। इस सेल में Samsung Galaxy F41 six G B one twenty eight G B variant fifteen thousand four hundred and ninety nine rupees का मिलेगा और इसमें वन थाउज़ेंड रुपीज़ ऑफ़ होंगे एक्सचेंज पे। इस सेल में iPhone X R thirty eight thousand nine hundred and ninety nine का अवेलेबल होगा और ये नो कॉस्ट ई के साथ आएगा six thousand five hundred rupees per month. इसके प्रीमियम phones की अगर बात करें तो sixty four G B variant forty four thousand nine hundred का अवेलेबल होगा और one twenty eight G B variant forty nine thousand nine hundred का अवेलेबल होगा। oppo Reno 2F की बात करें तो ये 24,900 का अवेलेबल है मार्केट में, ये 15,990 का अवेलेबल होगा। और oppo F15 जो कि 19,674 रुपीज़ का है मार्केट में 14,990 का अवेलेबल होगा। और iPhone SE 35,900 का है, ये 32,999 का अवेलेबल होगा। और LG G8X ThinQ 33,480 का है, ये केवल 27,990 का अवेलेबल होगा। So please don't miss these deals.
Huawei और ऑनर ये दोनों ही अब अलग अलग ब्रांड हो चुके हैं। रिसेंटली ही huawei ने अपनी वेबसाइट पे ऑनर की ऑफिशियल सेल को अनाउंस किया था। इसके बाद ही ऑनर ने अपने तीन नए फ्लैगशिप smartphones को टीज किया है, जिनके नाम हैं Honor V40, Honor V40 Pro और Honor V40 Plus। आइए जानते हैं क्या है इनके डिटेल फीचर्स। huawei ने ऑनर की जो ऑफिशियल सेल अनाउंस की है उसकी इमेजेस आप ये देख सकते हैं। ऑनर ने अपनी नई सीरीज को V40 नाम दिया है और एक लीक में पता चला है कि V40 series में चार मॉडल्स होंगे जो कि चार फ्लैगशिप प्रोसेसर्स को Support करेंगे, जिसमें से Honor V40 standard edition में होंगे Tenzi thousand plus, that is MediaTek Dimensity thousand plus chipset होगा। अगर Honor V40 Pro edition की बात करें तो इसमें Samsung Exynos 1080 प्रोसेसर होगा। Honor V40 Pro Plus edition की बात करें तो इसमें snapdragon का latest flagship processor that is eight eight eighty eight processor होगा। और ऑनर के V40 कम्युनिकेटिव एडिशन की बात करें तो इसमें kirin 90,000 प्रोसेसर होगा। सो लेट्स सी कि कब ये फ़ोन मार्केट में आते हैं, क्योंकि ये leaks हैं तो अभी हम इसको अफर्म नहीं कर सकते, लेकिन ऑनर kirin प्रोसेसर्स को अभी भी यूज़ कर रहा है, ये बहुत ही क्वेश्चनेबल चीज़ है। और देखते हैं कि ये phones चाइना में लॉन्च होंगे कि वर्ल्ड वाइड लॉन्च होंगे, और अगर वर्ल्ड वाइड लॉन्च होंगे तो मुझे ये लगता है कि शायद kirin प्रोसेसर्स का यूज़ नहीं होगा। चलिए देखते हैं कि क्या होगा फ्यूचर में।
Realme watches, watches Pro, Buds Pro Master Edition, ये सब जल्दी ही लॉन्च होने वाले हैं। आइए देखते हैं इसकी पूरी न्यूज़ क्या है।
Realme launch करने वाला है वॉचेस वॉचेस प्रो और Realme Buds Air Pro Master Edition 23 दिसंबर को। आइए जानते हैं इसकी पूरी डिटेल्स के बारे में। Realme Watches Pro में 1.39 इंचेस की AMOLED screen with screen resolution 454 into 454 pixel. इसमें ब्राइटनेस क्लेम करी जा रही है 450 निट्स तक की। इसमें जीपीएस अवेलेबल है और 5 एटीएम वाटर रेजिस्टेंस है, heart rate sensor and blood oxygen monitoring. इसकी अगर बैटरी की बात करें तो इसमें 14 डेज की बैटरी लाइफ है। वॉचेस की बात करें तो इसमें 33 mm का डिस्प्ले साइज है और ये एंड्रॉयड और आईओएस दोनों से कंपैटिबल है। इसमें सिलिकॉन स्टैप मटेरियल है और ये राउंड डायल में अवेलेबल है। और अगर Realme Buds Air Pro Master Edition की बात करें, ये Realme Buds Air Pro का लिटिल एनहांसमेंट है और इसका मेन फीचर है noise cancellation. Thanks for watching.
Thanks for watching. Please like, subscribe and share and do share your feedbacks in the comment section down below.
Please like, subscribe and share.
और आप बताएं हमें कि हमारी latest न्यूज़ आपको कैसी लगती है।